भगवान श्रीकिष्ण के शरीर का रंग काला है या नीला है? इस बात को हम आपको प्रमाण द्वारा इस वीडियो में विस्तार पूरोग बताएंगे इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे पास्व मेल एकन बटन है उसे विदबाना ना बुलें जिससे हमारे वीडियोस की नोडिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें स्रीकिष्ण के शरीर का रंग जो है वही श्रीराम और श्री विश्नु का भी है गरंतों में भगवान के तीनों रूपों का रंग अलग लग है ऐसा कहीं नहीं का गया अतह विश्व में कई मंदिर हैं जहां श्रीकिष्ण, श्रीराम और श्री विश्नु की मूर्ती या तो काले रंग की है या नीले रंग की और कहीं नीले काले रंग में भी बहुत अंतर है कुछ स्थानों पर हलके नीले काले रंग की पृत्मा है तो कुछ स्थानों पर गहरे नीले काले रंग की पृत्मा है चित्रकारों ने भी कुछ इसी प्रकार की चित्र बनाए है तो प्रश्न यह है कि भगवान का रंग वास्तों में कैसा है? कौन सा रंग सही है? भगवान के रंग के बारे में कहीं तो यह कहा गया कि वो श्याम रंग के हैं, कहीं बरस्ते हुए बादल के रंग के, कहीं गहरे काले तो कहीं गहरे नीले, जैसे भागवत पुराण में कहा गया कि वर्षा कालिन मेग के समान श्यामल शरीर पर पितामबर फहर रहा था यानि वर्षा के समय जो बादल होते हैं वैसे ही भगवान के शरीर का रंग है किन्तु वर्षा के समय कभी बादल गहरे काले होते हैं तो कभी गहरे नीले होते हैं इसलिए यह कहना कठिन है कि भग गवान शेकिष्ण के शरीर का रंग कौन सा है लेकिन शेकिष्ण का एक और नाम है श्याम सुन्दर जिसका अर्थ है श्याम यानि काला रंग जो सुन्दर है अब काले रंग में भी कई प्रकार है यदि आप कहें कि भागवत पुराण वर्णित वर्षा कालीन बादल के जैस तो फिर कौन सा श्याम शुंदर रंग अगर श्याम और वर्षा कालिन मेग के रंगों की उपेक्षा करें तो पुराणों में कहा गया मस्य पुराण में कि अलसी पुष्प के समान नील वर्ण नारत पुराण में भी कहा गया भगवान के श्री अंगों की कांती अलसी के पुष्प की भाती है यानि भगवान के शरीर का रंग अलसी के पुष्प के समान नीला है समय के अनुसार अलसी फूल का रंग भी अलग होता है सूर्य उदे अस्त और दोपहर के समय वातावरन का अलग अलग दिखाई देता है सुरज के किन्डों के कारण इसलिए फूलों के रंगों में भी हलका सा बदलाव दिखता है तो फिर प्रश्ण उठा कि किस समय का रंग सही है बास्तों में भगवान के शरी का रंग क्या है यह कोई नहीं जानता और जो जानता है वो आपको बत इसलिए क्योंकि भगवान का शरीर दिब्व है, दिब्व सरूप को देखने के लिए दिब्विद्रिष्टी चाहिए, जैसे कान कभी देख नहीं सकते, आँख कभी सुन नहीं सकती, क्योंकि दोनों का विशे अलग लग है, इसी प्रकार माया के शरीर में होते हुए इससे तु मेरी इश्वरी योगों को देख, यानि जब तक दिब्व दिष्टी नहीं मिल जाती, तब तक लोग दिब्व भगवान को सामान्य माया मनुश्यों की भाती देखेंगे, इसलिए शीराम चरीत मानस में कहा गया, कि जिनकी जैसी भावना होती है, प्रभु की उन्हें वैसी ही दिखती है, जब स्रेकिष्ण मत्वरा पहुचे, तब कुछ लोगों को वो वीर लगे, कुछ लोगों को मोहग लगे, योधन को नात परम योधा, अविजित अतलित बल वीर लगे, शस्चन से अंग स सच्चित हैं, गण भीच खड़े गण धीर लगे, न पास दिव्य दिष्टी आ जाती है, या कहें जिन्होंने भगवान की प्राप्ति कर ली, वो भगवान के वास्तविक ruling को देखने में समर्थ हो जाते हैं, अस्तु, चूकि दिवरंगों की तुल्ला दिवरंगों से ही हो सकती और माया के रंगों की तुल्ला माया के रंगो से ही हो सकती है इसलिए वास्तविक रंग बताना संभो नहीं है अतह संत भक्त भगवान के उस दिव रंग को बताने में असमर्त हैं इसलिए उन्हें जो रंग उचित लगा वो रंग कह दिया फिर भी अधिकांश संतों ने यही कहा कि अलसी फूल का रंग ही भगवान कोशन हो तो कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें